Hi everyone, my name is Aditi Rana. Today we will complete class 7th polity chapter 7 markets around us. इस चैप्टर में हम उन बाज़ारों के बारे में पढ़ेंगे जो हमारे घरों के आसपास हैं। So firstly the heading is weekly market. ऐसा market, ऐसा बाज़ार जो सप्ताह में एक बार लगता है। A weekly market is so called because it is held on a specific day of the week. साप्ताहिक बाज़ार को साप्ताहिक इसलिए कहते हैं क्योंकि हफ्ते में ये सिर्फ एक पर्टिकुलर दिन ही लगता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ, जिस शहर में मैं रहती हूँ वहाँ पे ट्यूसडे market है, यानी कि हर ट्यूसडे को ही वो market लगता है। Weekly markets do not have permanent shops. यहाँ की जो बाज़ारों में शॉप्स लगती हैं वीकली market को, ये स्थायी नहीं होती हैं, यानी कि उनका कोई परमानेंट प्लेस नहीं है कि हर बार यहीं पे लगाएँगे या हर दिन यहीं पे लगाएँगे। वीक में एक बार लगती हैं, यानी कि ठेलों पे अपना सामान लगाते हैं या नीचे कुछ बिछा के उस पर सामान बेच रहे होते हैं। Trader set up shops for the day and then close them up in the evening. तो मॉर्निंग में ये शॉप लगाते हैं, दिन भर उस पर जो सामान रखा होता है उसे बेचते हैं और शाम को इन्हें बंद कर देते हैं। अगर आपको कोई चीज़ खरीदनी है और दिन मिस हो जाता है तो फिर आप नेक्स्ट वीक खरीद पाते हो, अगले हफ्ते। Many things in the weekly markets are available at cheaper rates. इसका बेनिफिट क्या है वीकली market का, कि जो साप्ताहिक बाजार होता है इसमें जो चीज़ें हैं वो काफ़ी सस्ती मिल जाती हैं। This is because when shops are in permanent building they have lots of expenditure. ऐसा इसलिए है कि जो परमानेंट शॉप्स होती है ना, आपके घर के आसपास जो शॉप होंगी, केमिस्ट की शॉप होगी, कोई कॉस्मेटिक की शॉप होगी, वो परमानेंट शॉप है, तो वहाँ पे क्या होता है, उन्हें बिजली का किराया देना पड़ता है, जो शॉप है उसका रेंट देना पड़ता है, ठीक है, फिर उन्हें इनकम टैक्स भी देना पड़ता है, तो बहुत सारी चीज़ें उन्हें देनी पड़ती हैं, उनका खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए वहाँ से हम जो भी सामान खरीदते हैं उसमें थोड़ा वो ऐड कर लेते हैं, अमाउंट ऐड कर लेते हैं और हमें महंगा बेचते हैं। वहीं अगर हम वीकली market की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, in weekly market these shop owners store the things made at home by their family members and hence do not need to hire worker. Weekly market में क्या होता है, ये ऐसा सामान बेचते हैं जो हमारी डेली नीड्स का होता है, और ये सामान भी इन्होंने प्रिपेयर कैसे किया होता है, इनके घर के जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जो बाकी सदस्य हैं घर के, उनकी हेल्प से इन्होंने बनाया होता है। इस वजह से ये हमें सस्ता पड़ता है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए राखी है, अगर आप किसी बड़ी शॉप पे ख़रीदोगे तो सेम जो राखी है वो आपको फोर्टी रुपीज़ की या थर्टी रुपीज़ की पड़ेगी, बट अगर आप किसी, अ, वीकली market से लेंगे, ठीक है, किसी ठेल से लेंगे, तो वही राखी आपको टेन रुपीज़ की या फिफ्टीन रुपीज़ की पड़ेगी, यानी कि मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है। Weekly market also have a large number of shops selling the same goods, which means there is competition among them. जो साप्ताहिक बाज़ार होते हैं उसमें एक कंपटीशन वाली फीलिंग होती है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे जो लोग होते हैं वो सिमिलर चीज़ें बेच रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल रक्षाबंधन के टाइम बहुत सारे लोग थे जो राखियाँ सेल कर रहे थे, तो ऐसे में एक कंपटीशन था। अगर आपकी राखियाँ अच्छी दिख रही हैं, ठीक है, और उनकी कॉस्ट कम है दूसरे सेलर से, दूसरे इंसान से जो बेच रहा है राखियाँ, तो लोग आपकी राखी खरीदेंगे, ठीक है। If some trader were to charge a higher price, people would have move to another shop where the same thing may be available more cheaply.
यदि कोई व्यापारी हमसे ज़्यादा कीमत मांग रहा है तो हम क्या करेंगे, हम दूसरी दुकान पे चले जाएंगे क्योंकि बाकी सब लोग भी सिमिलर चीज़ें बेच रहे हैं और हम वहाँ से ख़रीदेंगे जहाँ पे हमें अच्छी चीज़ मिलेगी और उसके दाम भी कम होंगे। One of the advantages of weekly market is that most things you need are available at one place. सबसे बड़ी एडवांटेज क्या है साप्ताहिक बाज़ार की, यहाँ पे अलग-अलग चीज़ों की शॉप साथ में लगी होती है, यानी कि आपको जो भी चाहिए डेली नीड्स का सामान वो यहाँ पे मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपको सब्जियाँ खरीदनी हैं, ठीक है, बर्तन खरीदने हैं, कपड़े खरीदने हैं, कोई भी सामान खरीदना है डेली यूज़ का, तो यहाँ पे मिल जाएगा। Next, shops in the neighbourhood, आस पड़ोस की दुकानें। अब हम उन दुकानों की बात कर रहे हैं जो हमारे घर के बहुत ही पास होती हैं, ठीक है। ये सप्ताह के सातों दिन खुलती हैं, यानी कि जब भी आपको सामान चाहिए आप कभी भी यहाँ जाके खरीद सकते हैं। There are many shops that sell goods and services at our neighbourhood. हमारे पड़ोस में बहुत सारी दुकानें होती हैं जो अलग-अलग चीज़ें बेचती हैं। फॉर एग्जांपल डेयरी होती है जहाँ से हम दूध दही खरीदते हैं, ठीक है। Then departmental store होता है, वहाँ से हम खाने पीने की चीज़ें खरीदते हैं। Then stationery की शॉप होती है जहाँ पे हम स्टडी रिलेटेड मटेरियल होता है, पेन पेंसिल बुक कॉपी ये सब खरीदते हैं। Then ऐसी भी शॉप्स होती हैं जहाँ पे फूड मिलता है, फॉर एग्जांपल जहाँ पे पेस्ट्री मिलती है, पेटीज़ मिलती है, ठीक है, चाउमीन मिलती है। तो ऐसी भी शॉप्स हैं, डोसा की, समोसा की और दवाइयों की भी शॉप्स हैं, यानी कि हमारे आसपास बहुत ज़्यादा शॉप्स हैं जो कि परमानेंट है। डेली आप जाओ वो शॉप वहीं है और वहीं रहेगी स्टेशनरी की शॉप, ठीक है, और आप उससे खरीद सकते हो। This shop is also very useful. It happens close to our home. Goods can be brought from here at any time of the week. ये जो दुकानें हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं क्योंकि ये हमारे घर के इतने नज़दीक हैं। दूसरी बात क्या है, ये सप्ताह के सातों दिन खुली रहती हैं, तो हमें जब ज़रूरत है तब हम खरीद सकते हैं। जबकि वीकली market क्या होता है, हफ्ते में सिर्फ एक दिन लगता है, यानी कि अगर हमें कोई चीज़ खरीदनी है अर्जेंट तो हम नहीं खरीद सकते, हमें वेट करना पड़ेगा अगले हफ्ते तक। Generally the shopkeeper and the buyer know each other and these shop also provide goods on credit. ज़्यादातर क्या होता है कि दुकानदार जो होता है और जो खरीदार होता है वो एक दूसरे को इतने अच्छे से जानते हैं कि कई बार जो दुकानदार होता है वो हमें उधार भी दे देता है। This mean that you can pay for the purchase later. Credit का मतलब क्या है कि सामान को उधार खरीद लेना, यानी कि अभी आप सामान ले लो और बाद में उसके पैसे दे देना। तो यहाँ पे आपको ncert में एक स्टोरी दी है सुजाता की। वो जाती है एक शॉप पे, ठीक है, वहाँ पे लेडी ओनर है, आपको यहाँ पे दिखाई हुई है लेडी ओनर है। तो सुजाता ने बहुत सारा सामान लिया जो डेली नीड्स का था और फिर लास्ट में क्या किया, रजिस्टर में उसने लिखा दिया और उसने कहा कि नेक्स्ट वीक जब मेरे पेरेंट्स आएंगे तो वो हिसाब कर देंगे। तो इसका मतलब क्या है, इसने क्रेडिट पे ख़रीदा, उधार सामान लिया है और जब अगले हफ्ते सैलरी मिलेगी उसके पेरेंट्स की तब वो पे कर देंगे।
Next is shopping complex and malls. There are other market in the cities that have many shops popularly called shopping complex. ऐसे बाजार भी हैं जहां एक साथ कई दुकानें होती हैं, यानी कि बहुत सारी दुकानें साथ में होती हैं, उसे कहते हैं शॉपिंग कॉम्प्लेक्स। ठीक है, these are multi storey air condition buildings with shops on different floors known as malls. तो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में क्या होता है कि बहुत सारे, अ, स्टोर्स होते हैं, यानी कि बहुमंजिला इमारत होती है ये, इस पे डिफरेंट स्टोर्स होते हैं, अलग-अलग चीज़ों की दुकानें यहाँ पे साथ में होती हैं। यहाँ पे एयर कंडीशन भी होता है ताकि जो कस्टमर है उन्हें अच्छा फील हो। इसके अलग-अलग मंजिल पर अलग-अलग वस्तुएं मिलती हैं और उसे मॉल कहा जाता है। यानी कि फर्स्ट फ्लोर पे अलग तरह की शॉप्स होंगी, सेकंड फ्लोर पे अलग तरह की शॉप्स होंगी। ये डिवाइड कर देते हैं कि एक साइड फूड काउंटर है, एक साइड, अ, एंटरटेनमेंट सेक्शन है, एक साइड किड्स कॉर्नर है। इस तरीके से डिवाइड कर देते हैं कि लेडीज़ सेक्शन है यहाँ पे मिलेगा, ग्राउंड फ्लोर पे बॉयज़ सेक्शन है। इस तरीके से अलग-अलग शॉप्स डिवाइड करी हैं कि इस साइड क्लोथिंग है, इस साइड किचन का सामान है, इस साइड बेबी वियर है। Okay, like that. Next, in these urban markets you get both branded and non branded goods. In shopping malls में आपको क्या मिलता है, ब्रांडेड चीज़ें भी मिलती हैं और नॉन ब्रांडेड चीज़ें भी मिलती हैं। Branded goods are expensive, often promoted by advertising and claims of better quality. Branded चीज़ें क्या होती हैं, ब्रांडेड चीज़ें होती हैं वो अक्सर महंगी होती हैं और उनकी जो एडवर्टाइजमेंट होती है वो आप टीवी पे देखते हो और ये क्लेम किया जाता है, वो लोग ये दावा करते हैं कि जो हमारा प्रोडक्ट है वो काफ़ी बेहतर है, इसीलिए हम इसे महंगा बेच रहे हैं। सो, यहाँ पे आप अगेन आपको एक स्टोरी दी है, सुजाता अपनी फ्रेंड के साथ क्या जाती है, मॉल में जाती है। वहाँ पे वो कोई कपड़ा सेलेक्ट करती है तो वो 3500 का होता है। तो वो सोचती है कि अरे ये तो बहुत महंगा है, हमारे जो लोकल market में मिलता है तो ये 1000 के अंदर आ जाता। तो वो अपनी फ्रेंड के कान में कहती है कि चलो चलो हम दूसरी शॉप पे करते हैं, यही सिमिलर पैटर्न में ड्रेस मैं तुम्हें कम दामों में दिलवाऊंगी। तो ये स्टोरी है। इस स्टोरी से हमें ये पता पड़ता है कि जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होते हैं, जो मॉल्स होते हैं, वहाँ पे चीज़ें थोड़ी महंगी मिलती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टाफ होता है। अगर आप किसी प्रोडक्ट के आगे खड़े हैं तो वहाँ पे एक स्टाफ का मेंबर आएगा और उसके बारे में आपको explanation देगा कि सर अगर आप दो टी शर्ट लेते हो तो आपको buy one get one free offer चल रहा है इस वक्त। इस तरीके से आपको डिटेलिंग देता है, ठीक है। प्लस एयर कंडीशन होता है, यानी कि आपको ना सर्दी लगेगी ना गर्मी लगेगी, इतनी फैसिलिटीज़ होती हैं, आपको ट्रॉली भी देते हैं, आप उसमें easily सामान कैरी कर सकते हो। दूसरी बात है, हर चीज़ आपको एक ही मॉल में मिल जाएगी, क्लोथ्स भी मिल जाएंगे, किचन से रिलेटेड स्टफ मिल जाएगा, फूड स्टफ मिल जाएगा, हर चीज़ मिल जाएगी। That's why यहाँ पे जो कॉस्ट होती है वो चीज़ों की ज़्यादा होती है। Next, chain of markets. The people in between the producer and the final consumer are the traders. Producer यानी कि जिसने किसी प्रोडक्ट को बनाया है, किसी चीज़ को बनाया है। मग-, मान लीजिए प्लास्टिक मग की बात हो रही है तो प्रोड्यूसर वो है जिसने ढेर सारे प्लास्टिक मग्स बनाए हैं, ठीक है।
और फाइनल कंज्यूमर यानी कि हम हम वो कंज्यूमर हैं जो शॉप पे जाके एक मग खरीदता है। ओके, तो प्रोड्यूसर और फाइनल कंज्यूमर के बीच में जितने लोग आते हैं उन सबको क्या कहा जाता है? ट्रेडर कहा जाता है, यानी कि व्यापारी कहा जाता है। वो सभी लोग जो उत्पादक यानी कि प्रोड्यूसर और उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर के बीच में आते हैं वो सब ट्रेडर हैं, यानी कि वो सामान सस्ते में लेके नेक्स्ट वाले को थोड़ा महँगा बेचते हैं। तो यहाँ पे एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए कि जो प्रोड्यूसर है इसने थाउजेंड बार्बी डॉल्स बनाई, ठीक है, एक हज़ार बार्बी डॉल्स बनाई। अब होलसेलर क्या करेगा, बहुत सारा बल्क में खरीदेगा, बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में या लार्ज नंबर में प्रोडक्ट को खरीदेगा। जब प्रोड्यूसर ने थाउजेंड डॉल्स बनाई और होलसेलर ने क्या किया, फाइव हंड्रेड डॉल्स खरीद ली। इसके बाद ये जो फाइव हंड्रेड डॉल्स इसने खरीदी हैं उसके बाद ये डिफरेंट डिफरेंट ट्रेडर्स को यानी कि जो छोटे दुकानदार होते हैं उन्हें बेचेगा। किसी ने हंड्रेड ली, किसी ने फिफ्टी ली, किसी ने ट्वेंटी फाइव ली, इस तरीके से ली। उसके बाद जब हम शॉप पे जाते हैं तो हम इन ट्रेडर्स से ख़रीदते हैं, ठीक है, और हम जब इनसे लेते हैं तो हम कितनी लेंगे क्वांटिटी, या तो वन लेंगे या टू लेंगे। इस तरीके से ये जो पूरी चेन है market की ये वर्क करती है। सो होलसेल market, अब बात करते हैं होलसेल market किस तरीके से वर्क करता है। This is where good first reach and then supply to other traders. Wholesale market वो market है जहाँ पे होलसेल ट्रेडर्स होते हैं, थोक विक्रेता होते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये वो जगह है जहाँ सबसे पहले जो भी माल बनता है, जो भी उत्पादक माल बनाता है वो सबसे पहले यहीं आता है, ठीक है। तो अगर आप डायरेक्ट होलसेल वाली शॉप से कोई चीज़ खरीदते हैं तो वो आपको सस्ती पड़ती है, यही रीज़न है। तो जब होलसेल शॉप पे सब सामान पहुँचता है उसके बाद ये क्या करते हैं, बाकी व्यापारियों को उसे छोटी-छोटी क्वांटिटीज़ में सेल कर देता है। Wholesale trader brought a large quantities of items from the factory and then store them in a godam. जो जो थोक व्यापारी होता है वो क्या करता है, कारखाने से यानी कि डायरेक्ट फैक्ट्री से जहाँ पे चीज़ बन रही है वहाँ से ढेर सारा सामान खरीदा और अपने गोदाम में रखा और फिर छोटे व्यापारियों को छोटी-छोटी क्वांटिटीज़ में उसे सेल कर दिया। The last trader in a long chain of merchants, बहुत सारे व्यापारी हैं जो बीच में आते हैं, जो बीच की कड़ी हैं, लेकिन वो लास्ट ट्रेडर, वो लास्ट व्यापारी जिससे हम सामान खरीदते हैं उसे कहा जाता है रिटेलर। तो सी here, ठीक है, पहला इंसान जिसने कोई प्रोडक्ट बनाया, जिसने बार्बी डॉल बनाई, वो क्या हो गया, प्रोड्यूसर हो गया, ठीक है। और जो लास्ट शॉप वाला जिससे हमने डॉल खरीदी वो कहलाएगा रिटेलर। व्यापारियों की लंबी श्रृंखला का जो अंतिम व्यापारी होता है जिससे हम सामान खरीदते हैं उसे आप कहेंगे खुदरा या फुटकर व्यापारी।
Next is market everywhere. हर जगह बाजार ही बाजार है। Now it is not necessary that you go to the market to buy goods. आज के टाइम में टेक्निक इतनी डेवलप हो गई है कि अब ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको सामान खरीदना है तो बाज़ार जाना ही पड़ेगा। Now goods can also be brought from phone और इंटरनेट। आज के टाइम में आप चीज़ों को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, which is delivered to your home, जो कि आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाता है। यानी कि आपको धूप में market जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई चीज़ सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इंटरनेट पे नेम डालिए, ऑनलाइन शॉपिंग करिए और घर बैठे चीज़ों को मंगाइए। There are also some market about which we know very little. ऐसे भी बहुत ज़्यादा market है जिनके बारे में हमें जानकारी बहुत ही कम है। Like a car factory where engines, gears, tank, wheel etcetera are brought from different factories, but we see the final product in the showroom. ऐसे बहुत सारे बाज़ार हैं जिनके बारे में हमें कोई नॉलेज नहीं है। फॉर एग्जांपल एक कार का जो कारखाना है, यहाँ पे इंजन अलग कंपनी के आते हैं, गियर्स अलग कंपनी के आते हैं, ठीक है, जो टैंक है, जो पहिए हैं, वो अलग-अलग कारखानों से आते हैं, फिर उन्हें असेंबल किया जाता है, एक कार बनाई जाती है जिसे शोरूम में रखा जाता है। लेकिन जब हम जाते हैं तो हम ऐसा नहीं करते ना कि अलग से टायर ले रहे हैं, अलग से, अ, कुछ ले रहे हैं, हम डायरेक्ट शोरूम में जाके कार खरीदते हैं। इसलिए हमें ये नहीं पता कि इंडिविजुअली इसके पार्ट्स कहाँ मिलते हैं, हम ऐसी दुकानों पे जाते ही नहीं हैं। नेक्स्ट, market एंड इक्वालिटी, बाजार और समानता। There is a big difference between the shopkeepers of these different markets. Some are merchants with small capital and some are very big traders. हम जिन दुकानदारों के कांटेक्ट में आते हैं उन सब में डिफरेंस है, कोई इक्वालिटी नहीं है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट market में जो दुकानदार हैं उनमें बहुत ज़्यादा अंतर है। कोई है जिस पे कम पैसा है तो उसकी शॉप है वो छोटी है, जो प्रोडक्ट्स वहाँ पे बिकते हैं वो भी बहुत कम कॉस्टली हैं, इतने हाई स्टैंडर्ड वो मेंटेन नहीं कर पा रहा, इतनी फैसिलिटी हमें नहीं दे पा रहा कि अगर आप वहाँ जाओ तो वहाँ पे वो आपको चेयर, अ, ऑफर करे और वहाँ पे एसी लगाओ, ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। वहीं कुछ व्यापारी हैं जिन पे इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा है, इसकी वजह से जो उनकी दुकान है वो बहुत वेल मेंटेन्ड है। वहाँ पे हेल्प के लिए दो तीन असिस्टेंट भी हैं। जैसे आप साड़ी की दुकान पे जाते हो तो जो कैशियर होता है वो अलग होता है, तीन चार बॉयज़ होते हैं वो आपको साड़ी दिखाते हैं, ठीक है, then AC लगा होता है, आप परचेज करते हो। तो इस तरीके से अगर आप दुकानदार हो तो आप कितना प्रॉफिट कमाते हो, कम कमाते हो, ज़्यादा कमाते हो, ये भी डिपेंड करता है कि आप कितना रुपीस इन्वेस्ट करते हो, ठीक है। Next, whether we can be a buyer और सेलर। अगर आप चीज़ बेच रहे हैं या आप चीज़ खरीद रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट मार्केट्स में, तो ये डिपेंड करता है कि आपके पास कितने पैसे हैं। फॉर एग्जांपल, एक लड़की है, उसने 3500 का लहंगा पहना रक्षाबंधन पे, एक दूसरी लड़की है लेकिन वो थाउजेंड रुपीज़ का लहंगा खरीदने से भी पहले तीन बार सोच रही है कि मैं ख़रीदूँ या ना ख़रीदूँ, ये ऐसा तो नहीं होगा कि फिजूल खर्ची हो जाएगी। इसका मतलब क्या है कि एक के पास मनी ज़्यादा है और उसे खर्च करने से पहले नहीं सोचना पड़ रहा, दूसरे के पास लिमिटेड मनी है और उसे खर्च करने से पहले बहुत बार सोचना पड़ रहा है। तो मनी की वजह से बहुत डिफरेंस पड़ता है, चाहे आप कोई चीज़ खरीदो या फिर बेचो। It is through this chain that what is produce in one place reaches people everywhere. लेकिन एक बेनिफिट है, ये जो चेन होती है ना कि एक इंसान ने बनाया, ठीक है, फिर होलसेलर को बेचा, होलसेलर ने डिफरेंट शॉप ओनर्स को चीज़ें बेची, ठीक है, फिर जो रिटेलर है यानी कि वो शॉपकीपर जिससे हमने सामान खरीदा उसने कंज्यूमर को सेल किया, तो ये एक चेन है। इस चेन की वजह से हमें क्या बेनिफिट होता है? That the thing which is produce at one place, कोई ऐसी चीज़ जो एक जगह बनाई गई है, मान लीजिए कि राजस्थान है, वहाँ पे जो लहंगे उन पे कारीगरी करी गई है, यानी कि एक जगह पे कोई चीज़ बनी लेकिन कुछ व्यापारियों ने उसे ख़रीदा और दूसरे शहर में बेचा, फिर उनसे किसी ने ख़रीदा और दूसरे शहर में बेचा, तो यानी कि चीज़ एक जगह बन रही है लेकिन उसे अलग-अलग जगह पे लोग खरीद सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक बहुत लंबी चेन होती है व्यापारियों की, इस वजह से। So when things are sold it encourages production and new opportunities to create for people to earn. यानी जब भी किसी चीज़ को बेचा जाता है तो इसकी वजह से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, ठीक है, और ज़्यादा उत्पादन होता है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग कमाते हैं। तो that was all about this chapter. Thanks for listening.